Principles of Systematics Module 103, Identification of Family Araneidae. Family Araneidae के जो मेंबर्स हैं ये वेब बिल्डर स्पाइडर्स हैं, यानी ये अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए वेब का इस्तेमाल करते हैं। इनको सिट एंड वेट प्रीडेटर्स भी कहते हैं। ये बात देखने में आई है कि जो जुवेनाइल स्पाइडर्स हैं, जो यंग स्पाइडर्स हैं, जब ये अपना वेब बनाते हैं तो उसका जो डिज़ाइन है, उसका जो स्ट्रक्चर है, वो बहुत ज़्यादा स्पीशीज स्पेसिफिक होता है। लेकिन जैसे जैसे एक स्पाइडर मैच्योर होता है, अडल्ट होता है, तो उसके अंदर क्योंकि एडेप्टेबिलिटी है, वो अपना जो वेब का डिज़ाइन है उसको एडजस्ट करता है according to the environmental conditions, according to the wind size and according to the availability of prey. क्योंकि जो प्रे का जो साइज है या जो प्रे का नंबर है फील्ड के अंदर, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब स्पाइडर एक वेब बनाता है तो वेब बनाने के लिए वो अपने सिल्क का इस्तेमाल करता है और जो सिल्क है ये एक प्रोटीन है और प्रोटीन को बनाने के लिए बहुत सारी एनर्जी चाहिए होती है। तो स्पाइडर अपनी एनर्जी को कंजर्व करने के लिए अपना जो वेब का डिज़ाइन है उसको ऑप्टिमाइज करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर फील्ड के अंदर प्रे की डेंसिटी ज़्यादा है तो ये अपना जो टोटल वेब का एरिया है वो छोटा रखते हैं। उसके साथ अगर प्रे का साइज छोटा है तो ये अपने दो स्पाइरल्स के दरमियान में जो डिस्टेंस होता है, जिसको मैश हाइट कहते हैं, उसको छोटा रखते हैं ताकि रात के वक्त जब एक फ्लाइंग इंसेक्ट उसके वेब के करीब से गुजरे तो इसके वेब में से वो पास ना कर सके। लेकिन अगर फील्ड के अंदर जो प्रे है, अवेलेबल प्रे, उसका साइज बड़ा है तो फिर ये जो स्पाइरल्स के दरमियान में डिस्टेंस है उसको बड़ा रखते हैं। तो इस तरीके से ये अपने डिज़ाइन को ऑप्टिमाइज करते हैं। अब जो स्पाइडर्स हैं इनकी जो फूड है वो वेरिएबल है। ये देखने में आया है कि जो बड़े और वेब स्पाइडर्स हैं ये बड़े साइज के प्रे के ऊपर भी फीड कर लेते हैं। इवन ये भी देखने में आया है कि जो स्पाइडर का अगर एक बड़ा वेब है तो इसके ज़रिए ये एक छोटे बर्ड्स को भी ट्रैप कर लेते हैं। अगर एक बर्ड पाँच मील फी घंटा की रफ्तार से मूव करता हुआ एक स्पाइडर वेब के साथ हिट करता है तो ये इसके वेब में से नहीं गुजर सकता, क्योंकि जो स्पाइडर वेब है इसका जो सिल्क है वो काफ़ी यूनिक होता है। इसके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बायोमटेरियल है जिसके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉपर्टीज़ हैं। मसलन इसका जो सिल्क है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ का हामिल है। ये ख्याल किया जाता है कि शायद जो सिल्क है स्पाइडर का, इसकी जो स्ट्रेंथ है वो स्टील के मुकाबले में भी ज़्यादा है। उसके अलावा इसके अंदर बहुत ज़्यादा इलास्टिसिटी मौजूद होती है, यानी एक जो स्पाइडर का थ्रेड है उसको अगर हम खींचना शुरू करें, जिस तरह हम एक रबड़ को खींचते हैं, तो ये अपने साइज से 300 गुना बड़ा हो जाता है, लेकिन फिर भी ये टूटता नहीं है। इसका मतलब है कि इसके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रेंथ है, इसके अंदर इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है। और जो स्पाइडर्स हैं जब अपना वेब बनाते हैं तो उसके ऊपर ये एक ग्लू लाइक जो मटेरियल है वो लगाते हैं जो कि काफ़ी स्टिकी होता है और प्रे को उस वेब में से भागने नहीं देता। तो इन प्रॉपर्टीज़ की वजह से जो स्पाइडर्स का वेब है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। उसके अलावा जो स्पाइडर्स के वेब हैं इसके जो डिज़ाइंस हैं वो वेरिएबल होते हैं। बहुत सारे स्पाइडर्स ऐसे होते हैं जब अपना वेब बनाते हैं तो डेली बेसिस के ऊपर उनको रिपेयर करते हैं। उनके वेब के वो पार्ट जो कि डैमेज हो चुके होते हैं उनको दोबारा से तैयार किया जाता है। लेकिन कुछ स्पाइडर ऐसे होते हैं जो कि अपने वेब डेली बेसिस के ऊपर बनाते हैं। ऐसे स्पाइडर्स जो कि अपने वेब डेली बेसिस के ऊपर बनाते हैं वो जब अपना जो प्रे कैप्चरिंग टाइम है जब उनका ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद वो अपना जो वेब है उसके जो थ्रेड है उसका जो सिल्क है उसको खुद ही खा जाते हैं, क्योंकि ये एक प्रोटीन है। दोबारा से जब उसको वेब बनाना होता है तो उसके लिए दोबारा से प्रोटीन चाहिए होती है। तो एनर्जी को कंजर्व करने के लिए ये अपने ही वेब को खाते हैं और फिर नेक्स्ट डे उसको इस्तेमाल करते हैं। अब जो वेब बिल्डर स्पाइडर्स हैं ये वेब बनाने के लिए जो टाइमिंग है उसको सिलेक्ट करते हैं। बहुत सारे स्पाइडर्स ऐसे हैं जो दिन के वक्त वेब बनाते हैं और बहुत सारे स्पाइडर्स ऐसे हैं जो रात के वक्त अपना वेब बनाते हैं। आमतौर पर एक जो वेब है उसको बनाने के लिए एक घंटे से दो घंटे तक दरकार होते हैं।
इस ड्यूरेशन के अंदर ये अपना जो वेब है उसको डिज़ाइन करते हैं। ज़्यादातर ये देखने में आया है कि जो ऑर्ब वेब स्पाइडर्स हैं एग्रीकल्चर फील्ड्स के अंदर आमतौर पर ये शाम के वक्त अपना वेब बनाते हैं। रात के वक्त क्योंकि जो वेब है वो इनविजिबल होता है, नज़र नहीं आता, और रात के वक्त जो फ्लाइंग इंसेक्ट्स हैं वो आसानी से इसके वेब के अंदर ट्रैप हो जाते हैं। तो डिफरेंट जो स्पाइडर्स हैं ये वेब बनाने के लिए डिफरेंट जो टाइम है और डिफरेंट सबस्ट्रेट्स का इस्तेमाल करते हैं। अब जब भी एक स्पाइडर अपना वेब बनाता है तो वेब बनाने के बाद वो उसका जो सेंट्रल पोर्शन है जिसको हब कहते हैं वहाँ पे बैठ जाता है और अपने प्रे का इंतज़ार करता है। अब जैसे ही कोई प्रे इसके वेब के साथ कांटेक्ट करता है तो फौरन ये जो स्पाइडर्स है वो अपने हब से मूव करके उस प्रे तक पहुंचता है और उस प्रे को इमोबिलाइज करता है, अपना जो वैनम है अपने फैंग्स के ज़रिए उसके बॉडी के अंदर इंजेक्ट करता है। क्योंकि जो वैनम है वो जैसे ही प्रे की बॉडी के अंदर एंटर होता है तो उसके जो इंटरनल बॉडी पार्ट्स हैं, इंटरनल बॉडी पार्ट्स को ये लिक्विड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर देता है और अल्टीमेटली जो लिक्विड मीट है या जो उस प्रे का सैप होता है इसको स्पाइडर सक कर लेता है। समटाइम एक स्पाइडर इस एक्टिविटी को मैनी टाइम्स दोहराता है, उस वक्त तक दोहराता रहता है जब तक कि उस प्रे के अंदर जितने भी टिश्यूज हैं वो लिक्विड के अंदर कन्वर्ट ना हो जाएं और ये उन बॉडी पार्ट्स को लिक्विड की फॉर्म के अंदर सक ना कर ले और अल्टीमेटली जो वेस्ट पार्ट होते हैं उनको ये एक पैलेट की फॉर्म के अंदर बाहर छोड़ देता है। अब जो स्पाइडर्स होते हैं ये जब एग ले करते हैं तो इनके एग्स के गिर्द एग सैक होती है और एक एग सैक के अंदर सेवरल हंड्रेड एग्स हो सकते हैं और जब ये एग्स हैच होते हैं तो हैचिंग के बाद इससे नेक्स्ट जनरेशन पैदा होती है। आमतौर पर यह देखने में आया है कि जो स्पाइडर्स हैं इनका जो ब्रीडिंग सीज़न है वो समर के अंदर होता है। आमतौर पर जून जुलाई के अंदर इनका ब्रीडिंग सीज़न होता है और सितंबर अक्टूबर के अंदर इनकी तादाद पीक पर होती है और जैसे जैसे मौसम ठंडा होता है, जैसे दिसंबर जनवरी का मौसम आता है, तो उस वक़्त इनकी जो एक्टिविटी है काफ़ी कम हो जाती है। उसके बाद इवन ये भी देखा देखने में आया है कि जब ये एग ले करते हैं तो ये जो एग्स हैं इनको ये एक सिल्क के अंदर रैप कर देते हैं और ये मौसम की जो नज़ाकत होती है उसको बर्दाश्त करने की सलाहियत रखते हैं। जैसे ही नया सीज़न साजगार मौसम आता है ये अल्टीमेटली इनसे यंग वंस निकलते हैं और एक नई जनरेशन पैदा हो जाती है।